ओके, सो लास्ट लेक्चर को हम कंटिन्यू करते हैं। तो अभी प्रैक्टिकल देखते हैं हम लोग। एंड प्रैक्टिकल में चलो नोटपैड ओपन कर लेते हैं, क्योंकि मैं स्टार्टिंग में नोटपैड में बता रहा हूँ, आगे नेटबीन्स में बताऊंगा। तो यहाँ पे देखो मैंने एक सिंपल सा क्लास बनाया है, इसमें सिर्फ variables हैं अभी फिलहाल। इसे सेव कर लेते हैं सबसे पहले, कंट्रोल सेव, जहाँ पे आपको सेव करना है कर लो। मैं इसे सेव कर देता हूँ, डेस्कटॉप पे ही कर देता हूँ, डेस्कटॉप पे चलेगा, डेस्कटॉप पे कर देता हूँ। और इसका नाम देता हूँ मैं data type dot java। तो मुझे क्लास का नेम भी चेंज करना पड़ेगा। सेव कर दिया मैंने एंड यहाँ पे डेटा टाइप डाल देते हैं क्लास का नेम एंड हमारे फाइल का नेम सेम होना चाहिए। कौन सा क्लास का नेम? जिसके अंदर हमारा public static void main method रहने वाला है। डेटा टाइप मैंने यहाँ पे पास कर दिया, डेटा टाइप है ना। अब ये रहा हमारा पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, जहाँ से हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। तो ये जब हमारा एग्जीक्यूशन एक्चुअली प्रोसेस जब स्टार्ट होता है तो सबसे पहले हमारा कहाँ लोड होता है क्लासेस। क्लास लोड होने के बाद you check करेगा मेन मेथड है कि नहीं। मेन मेथड है तो वहाँ से हमारा एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। अब मेन मेथड स्टार्ट होएगा तो यहाँ पे देखो मैंने सबसे पहले सारे के सारे variables बना के रख रहा हूँ। सबसे पहले मैंने बाइट लिया, उसके अंदर 123 स्टोर किया। फिर मैंने शॉर्ट लिया है sh 123, then int लिया है, हाँ, फिर लॉन्ग लिया है एंड उसका प्रीफिक्स भी दिया हमने l, and float लिया है तो f, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। लॉन्ग ले रहे हो एंड उसके अंदर वैल्यू सफिक्स आप एल नहीं पास कर रहे हो तो फिर वो एज ए
लास्ट में लाना होता है।
हाँ एल डालना है एंड साथ में फ्लोट के लिए एफ पास करना है सफिक्स, ठीक है। सो डबल भी हो गया, कैर भी हो गया। कैर के अंदर सिंपली कैर सी स्टोर कर दिया मैंने एंड इसे एक एक करके हम प्रिंट करते हैं। तो ये वेरिएबल और कौन सा बाकी है, बुलियन, राइट। तो बुलियन भी स्टोर कर लेते हैं, बुलियन एंड यहाँ पे मैं लेता हूँ बी बुलियन, ठीक है, बी लेता हूँ इक्वल टू, मैं यहाँ पे स्टोर कर लेता हूँ ट्रू। तो ट्रू अब जो स्टोर कर रही है राइट वैल्यू स्टोर कर रहे हैं। अगर आप यहीं पे 1 0 या कैपिटल में ट्रू कर गए तो ये रॉन्ग है, वो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे आप सिंपल लेते हैं प्रिंटिंग करने के लिए system dot out dot println semicolon, इसके अंदर मैं सारे के सारे variables को प्रिंट कर देता हूँ। तो हाँ, तो सबसे पहले लेते हैं bt, यहाँ पे आपको प्लस सिंबल यूज करना है कॉन्कैटिनेशन के लिए।
हाँ,
मैंने यहाँ पे देखो डबल कोट्स पास किया है।
उसके बाद प्लस।
डबल कोट्स के अंदर जो कुछ भी रहता है वो स्ट्रिंग होता है। तो स्ट्रिंग भले ही क्यों ब्लैंक हो तो क्या हो, लेकिन वो है स्ट्रिंग, या फिर आप स्पेस डाल दो। अब स्ट्रिंग को एंड जो दूसरा वेरिएबल है उन दोनों को एक साथ जोड़ने के लिए प्लस का सिंबल यूज हो रहा है, ठीक है। तो प्लस मैंने डाल दिया bt, ठीक है। फिर से वापस प्लस डालता हूँ, वापस स्पेस देना है ना, मुझे स्पेस देना है एंड साथ साथ न्यू लाइन पे करना है। तो यहाँ पे स्लैश एन पास करोगे तो नीचे प्रिंट होगा, नहीं तो एक साइड में ही सब प्रिंट हो जाए। तो यहाँ पे डबल कोट स्पेस दे दो एंड वापस प्लस दे के हमारा दूसरा वेरिएबल जो कि है sh, ठीक है, sh variable का नेम, वापस प्लस दे दो, double quote slash n new and हमारा फिर से प्लस दे दो एंड अब डाल दो हमारा दूसरा a, integer के लिए मैंने a लिया है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं ये भी पास करते जाता हूँ, लाइक यहाँ पे डालता हूँ मैं बाइट, बाइट कॉलन, हाँ तो बेटर रहेगा, बाइट हो गया।
सबसे डाल दिया।
फिर यहाँ पे सॉर्ट सॉर्ट कॉलन,
से इन्हें डाला तो शॉर्ट वर्ड
ये जो मैं लिख रहा हूँ ये सॉर्ट, ये बस इसलिए कि ये सॉर्ट टाइप का वैल्यू है दिखाने के लिए, sh, and यहाँ पे इंट इंट प्लस, ये ऑप्शनल केस है, जरूरी नहीं है आपको लिखना, स्लैश एन, हाँ स्लैश एन, एंड अब क्या है लॉन्ग लॉन्ग कॉलन प्लस क्या नाम दिया एल, सॉरी एल, एंड वापस प्लस डबल कोट्स के अंदर, एंड यहाँ पे FL है ना float, so slash n FLOAT float and colon and वापस प्लस करके FL FL, वापस प्लस डबल कोट्स के अंदर slash n slash n and float के बाद क्या है double, so double colon and next हमारा वापस प्लस करो, इसका नाम दे दो जो भी है, लाइक DB, DB मैंने दिया डबल के लिए, वापस प्लस डबल के लिए, देखो ये डबल, हाँ, एंड स्लैश एन वापस दिया मैंने, कैर है तो CH पास कर देते हैं, तो यहाँ मैं डाल देता हूँ कैर एंड कॉलन एंड वापस प्लस CH
हाँ। हाँ। इसका डिवीजन। हाँ ठीक है, बराबर। इसका
यहाँ पे, वो जरूरी नहीं है, ऑप्शनल केस देना है तो दो, नहीं तो नहीं चलेगा, उसका कुछ मतलब नहीं है। प्लस वापस डबल कोट्स के अंदर एंड यहाँ पे क्या है लास्ट बुलियन है, तो बुलियन लेते हैं, बुलियन के लिए बी स्लैश एन डालते हैं boolean colon plus b plus b, okay. Save करते हैं फिर से and let's compile it. So compilation के लिए पता है कमांड क्या है, java सी, तो let's go to CMD, CMD and यहाँ पे पाथ सेट करना है, लेकिन मैंने ग्लोबली पाथ सेट कर दिया तो मुझे सेट करने की जरूरत नहीं है। java सी डाल के चेक कर लेता हूँ फिलहाल। ऑब्वियसली हमारा पाथ सेट है क्योंकि मैंने ग्लोबल सेट करके रखा है। यहाँ पे देख सकते हो ये सारे java के ही कमांड्स हैं, कुछ उसके ही इन्फॉर्मेशन है। सो अब मैं यहाँ पे डालूंगा, मेरा फाइल कहाँ पे सेव किया मैंने, डेस्कटॉप के अंदर, तो हाँ, तो डेस्कटॉप के अंदर ही अगर है तो हम यहाँ से डायरेक्ट प्रेस करेंगे डेस्कटॉप तो आ जाएगा, शायद नहीं आएगा, एक सेकंड डाल के देख लेते हैं। डेस्कटॉप, हाँ आ गया। तो यहाँ पे कर दो CD, क्योंकि वो C drive के अंदर ही है ना, तो मुझे अब C के अंदर जाने की जरूरत नहीं क्योंकि C में ऑलरेडी है हम।
हाँ, इसके लिए डालना है।
C users Alok Pandey, उसके अंदर ही देखो डेस्कटॉप है, तो CD desktop enter कर दो, डेस्कटॉप के अंदर आ गए। अब मेरा फाइल का नाम क्या था, data types, so data types tab press करो, डेटा टाइप्स डॉट java आ गया। यहाँ पे कमांड लिखो java सी जो कंपाइल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये कंपाइल करेगा, कोई एरर नहीं रहेगा तो हमारा कंपाइल हो जाएगा, अदरवाइज मुझे एरर आ जाएगा। देख लेंगे एरर भी किस टाइप का होगा अगर एरर आता है तो। कंपाइलेशन स्टार्ट है, कोई एरर नहीं है। और अब डेस्कटॉप पे जाके देखोगे तो एक हमारा डॉट क्लास फाइल भी जनरेट हो गया जो कि यहाँ पे है, देखो ये वाला, ये डॉट क्लास फाइल है, ये बाइट कोड फाइल है। डेटा टाइप जो हमने बनाया था वो ये है,
और वो जनरेट होता है।
हाँ, अब ये dot class file automatic generate हुआ है। तो चलो देखते हैं वापस, कंपाइलेशन हो गया। अब इसे एग्जीक्यूशन का टाइम आ गया। एग्जीक्यूशन के लिए कमांड क्या है, जावा। तो सिंपली जावा स्पेस, हमारा फाइल का नेम क्या था,
Data
data types ना, तो data types dot java. Okay, ये भी डालने की जरूरत नहीं है, बस डेटा टाइप है ना, डेटा टाइप एंटर करते हैं, compilation, good afternoon. So simply enter करते हैं। ओके, अभी इसको क्या हुआ, हैंग हो गया क्या, एक second, Java data type and let's run it. Okay, so ये रहा हमारा आउटपुट। देखो शॉर्ट 1 2 3, इंटीजर का 1 2 3 4 5, लॉन्ग के लिए ये, फ्लोट के लिए ये, एंड डबल के लिए ये, कैरेक्टर एंड बूलियन, सबका वैल्यू हमारा प्रिंट हो गया। ठीक है, तो कुछ इस तरह से वर्क करने वाला है हमारा वैल्यूज। तो आपको खाली वो ध्यान देना है कि लॉन्ग के साथ सफिक्स एल, चाहे वो कैपिटल में हो चाहे स्मॉल में हो, आपको पास करना है। ठीक है, हाँ ये लिखना है आपको। So that's it. I hope ये डेटा टाइप्स का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें और भी बहुत कुछ है जो हम देखते रहेंगे डेटा टाइप्स, जैसे जैसे हम काम करते जाएंगे, लॉन्ग के बारे में, फ्लोट के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में। ठीक है, so that's all for today. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे क्या देखते हैं।